हेलो स्टूडेंट्स, CLASS-10 के इम्पोर्टेंट प्रोग्राम की सीरीज पर ये थर्ड नंबर का प्रोग्राम है। Write a program to print the sum of any ten numbers, अर्थात किन्हीं भी दस संख्याओं का टोटल अर्थात योग प्रिंट करने का प्रोग्राम। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हमने प्रोग्राम में हेडर फाइल लगाया, hash include S T D I O dot H, hash include conio dot H, main function, curly bracket open main function का। इसके बाद देखिए हमने इंटीजर पर एक वेरिएबल लिया है ए। हम यहाँ पर वन डी एरे का प्रयोग करके प्रोग्राम बना रहे हैं। तो जैसा कि पता है कि वन डी एरे में पहली लोकेशन की जो स्टार्टिंग होती है वो जीरो से स्टार्ट होती है और अंतिम लोकेशन एन माइनस वन होती है, और लोकेशन के लिए एक लूप चलाना होता है। तो हमने ए लिया है वेरिएबल जो दस संख्याओं को स्टोर कर रहा है, और आई लिया है लोकेशन के लिए, आई वेरिएबल लोकेशन के लिए लिया है। एस जो कि टोटल स्टोर करेगा योग, जिसकी अभी इनिशियल वैल्यू क्या है, ज़ीरो है। अब ये संख्याओं को ऐड करके स्टोर करता चला जाएगा। कैसे करेगा चलिए देखते हैं। Print F enter any ten elements, ये मैसेज आउटपुट की स्क्रीन पर लिख करके आएगा। इसके बाद for loop, I is equal to zero, I less than ten, I plus plus. I क्या है, मैंने बताया था लोकेशन है। ए आई अर्थात आई की वैल्यू कहाँ से, जीरो से, तो ए जीरो लोकेशन पर पहली वैल्यू कोई भी, ए वन लोकेशन पर कोई भी दूसरी वैल्यू, फिर ए टू लोकेशन पर कोई अगली तीसरी वैल्यू, इसी प्रकार ए नाइन तक जाएगी। इसके बाद फॉर लूप का कर्ली ब्रैकेट ओपन, स्कैनएफ में हमने ए वेरिएबल में सभी दस मानों को इनपुट करेंगे, तो percentage D M percent A subscript I, clear. इसके बाद ब्रेसेस क्लोज, वो फॉर्मूला देंगे एस बराबर एस प्लस ए आई, अर्थात एस जिसकी वैल्यू क्या है, जीरो है, इज इक्वल टू एस जिसकी वैल्यू क्या है बताइए अभी, zero plus A I. A एक वेरिएबल है और जो दस संख्याओं को स्टोर किए हुए है, तो दसों संख्याएं किस पर स्टोर हैं, दसों संख्याएं आई वेरिएबल पर स्टोर हैं। इसके बाद फॉर लूप का ब्रेसेस क्लोज, जो भी वैल्यू इंक्रीमेंट होकर के आई में इंक्रीमेंट होकर के सभी वैल्यू क्या एस में स्टोर होती चली जाएंगी। इसके बाद हम प्रिंट एफ ये मैसेज डिस्प्ले होगा, sum of all number is percentage D और एस, अर्थात एस की वैल्यू को ये डिस्प्ले कर देगा। इसके बाद गेट सी एच और मेन फंक्शन का कर्ली ब्रैकेट क्लोज। इसका आउटपुट देखिए, इंटर एनी टेन एलिमेंट्स, जैसे बताया था मैंने, ये लाइन लिख करके आएगी। इसके बाद हम दस संख्या इनपुट करेंगे। मैंने इनपुट की यहाँ पर चार पाँच नौ आठ दो सात आठ तेरह बारह बाईस। तो जैसे ही हम इंटर, इंटर मारेंगे दस संख्या इनपुट करने के बाद तो उन सभी संख्याओं का टोटल कर देगा। Sum of all number is eighty. ऊपर दी गई इनपुट संख्या का टोटल कितना है? एटी। काम कैसे किया इसने, फिर से देखिए एक बार कैसे काम करेगा ये। जैसा बताया आई क्या है लूप लोकेशन के लिए, तो फोर ये ए जीरो लोकेशन पर स्टोर होगा, क्लियर। और ये फाइव ए वन लोकेशन पर स्टोर होगा। इसके बाद नाइन कहाँ पर स्टोर होगा? नाइन होगा ए टू लोकेशन पर। इसी प्रकार ये एट कहाँ स्टोर होगा? ए थ्री लोकेशन पर। तो लास्ट डिजिट ये ट्वेंटी टू कहाँ स्टोर होगी? ए नाइन लोकेशन पर, क्लियर। और सभी बीच में ऑटोमेटिक एलोकेट होती चली जाएंगी। अब करना क्या है, S is equal to S plus A I. S की वैल्यू क्या है अभी? Zero. S is equal to S plus A I. S की वैल्यू क्या है? Zero is equal to S zero plus A I. A I अर्थात आई की स्टार्टिंग कहाँ से? जीरो से, कहाँ तक? दस तक। तो जीरो लोकेशन में कौन सी वैल्यू है? फोर है। जीरो प्लस फोर कितना हो जाएगा? एस की वैल्यू हो गई फोर। एस की वैल्यू क्या हो गई? एस की वैल्यू हो गई फोर। अब इसके बाद क्या होगा? फिर आई में क्या होगा? इंक्रीमेंट होगा। आई में क्या होगा? इंक्रीमेंट होगा। तो ये हो जाएगा S is equal to S plus A I, अर्थात four is equal to four plus I की वैल्यू इंक्रीमेंट हुई, अर्थात ए वन लोकेशन, जो कि दूसरी वैल्यू है क्या? फाइव। फाइव और फोर ये हो जाएगा नाइन। अब एस की वैल्यू क्या हो गई? नाइन हो गई। नेक्स्ट कंडीशन पर फिर से इसी पे nine is equal to nine plus अगली वैल्यू क्या है? नाइन। तो नाइन और नाइन क्या हो गया? नाइन और नाइन हो गया एटीन। अब एस की वैल्यू क्या हो गई? एटीन हो गई। इसी प्रकार आई पर इंक्रीमेंट होता चला जाएगा और नई वैल्यू एस पर ऐड होती चली जाएगी। और एस क्या करेगा? एक होल नंबर, एक सिंगल नंबर को स्टोर करेगा जो कि उस पूरे नंबर का टोटल होगा। इस प्रकार लास्ट में वो मैसेज डिस्प्ले करेगा और एस की वैल्यू को डिस्प्ले करा देंगे। Thank you.